ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सबका। समीकरण से सरकार तक की हम बात कर रहे हैं, आपके साथ मैं हूं साकेत सुमन और लगातार हम आपको आज सुबह से ही जानकारी दे रहे हैं पल पल का एक घटनाक्रम कि आखिर मतगणना के बाद से जो परिणाम निकलकर सामने आए उसके बाद से अब तक किस तरीके का घटनाक्रम पूरे HARAYANA के मद्देनजर देखा जा रहा है। और HARAYANA ही नहीं बल्कि दिल्ली में भी हलचल काफी तेज हो गई है। भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े नेता आपस में सलाह मशवरा कर रहे हैं और एक और बड़ी जानकारी जो थोड़ी देर पहले जनता टीवी ने अपने तमाम दर्शकों को दी वो ये कि अब से कुछ देर के बाद BJP की एक और बैठक हो सकती है शाम को और उसके बाद कल विधायक दल की बैठक और उसके बाद ये तय किया जाएगा आगे का प्रोसीजर कि कब शपथ के लिए भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ेगी। ये बहुत ही अहम मसला एक है उभर कर जो सामने आया है। मेरे दो खास सहयोगी मेरे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं, एक बार उनका रुख करते हैं। मेरे साथ न्यूज रूम से पूजा सचदेवा इस वक्त जुड़ी हुई हैं और मेरे साथ चंडीगढ़ से पवन सिवर मेरे वरिष्ठ सहयोगी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। पवन, सवाल एक और मैं आपसे करना चाहता हूं सबसे पहले कि 2009 का आपने जिक्र किया था पवन कि किस तरीके से मंत्रिमंडल में जगह देनी पड़ी थी निर्दलीय विधायकों को और खासतौर पर जो हजका से आए थे टूट कर हजका का एक तरीके से तोड़ ही दिया था हजका को, जो लंबा एक मामला अदालत में भी गया था और पांच साल के बाद उसका फैसला आया था जब तक कि सरकार का टर्न एक टर्नओवर पूरा भी हो गया था, एक टेन्योर पूरा हो गया था। अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूं, BJP अगर इन निर्दलीय विधायकों को जो कि बागी हुए थे उनको शामिल करती है, उनको मंत्रिमंडल भी देती है, कितना आसान और कितना मुश्किल होगा भारतीय जनता पार्टी के लिए सरकार को आगे चलाना?
देखिए साकेत, BJP निर्दलियों के सहारे सरकार तो बना लेगी, लेकिन निर्दलियों को संभाल कर रखना उतना ही मुश्किल है जितना अब इनको पार्टी के साथ खड़ा करना मुश्किल हुआ है।
हम्म।
भले ही BJP के ही बागी विधायक निर्दलीय बने हो, लेकिन निर्दलीय बनने के बाद उनकी भाषा जो है वो बदल चुकी है। अब आपको पाँच साल अगर उनको बनाकर रखना है तो उनके जो है वो उनकी जो एडजस्टमेंट है वो उनके हिसाब से करनी होगी, क्योंकि सभी की महत्वाकांक्षाएं जो है वो राजनीति में अपार रहती है और वही वजह है कि अब जो निर्दलीय जीते हैं वो सभी अपने आप को कैबिनेट का हिस्सा मानकर चल रहे हैं। अगर BJP 40 के बाद के प्लस के जो 6 या 7 के आंकड़े को अगर कैबिनेट में जगह देती है तो सभी को जगह देना संभव नहीं है, क्योंकि BJP को अपने 40 लोग जो जीत के आए हैं उनको भी तमाम जातीय क्षेत्रीय समीकरणों के हिसाब से एडजस्ट करना है।
बिल्कुल।
तो जो BJP के पास जो निर्दलीय हैं उन निर्दलियों को संभाल कर रख पाना पाँच साल के लिए बड़ी एक चुनौती है। और यही वजह है कि अब BJP जो है वो मैंने जैसे पहले जिक्र किया साकेत कि BJP अपने फार्मूले बी पर भी प्लान कर रही है और जननायक जनता पार्टी को भी साथ लेकर आने की तैयारी कर रही है ताकि निर्दलियों की जो अति महत्वाकांक्षा है वो कम हो जाए।
हम्म
क्योंकि निर्दलियों को जब ये मालूम होगा कि आपके बिना भी सरकार इनकी बन रही है तो उनकी जो महत्वाकांक्षाएं हैं वो ज़्यादा है, वो कम होने की उम्मीद रहेगी।
बिल्कुल। लेकिन
और ये तय है कि 2009 का मैं बार बार जो है वो एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ साकेत, 2009 में जो आज है वही समीकरण बिल्कुल यही थे। 40 सीट कांग्रेस के पास थी, 32 सीटें आईएनएलडी प्लस अकाली दल के पास थी, सात जो है वो निर्दलीय थे और छह हजका के पास थे। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सात निर्दलियों से सरकार तो बनाई, लेकिन उन निर्दलियों के ऊपर नियंत्रण रखने के लिए हजका को तोड़ा गया। हजका के पाँच विधायकों को अपनी पार्टी कांग्रेस में शामिल किया गया, उसके बाद उनमें से दो को मंत्री बनाया गया और एक जो धर्म सिंह छोकर थे उनको सबसे नज़दीकी बनाया गया। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपना करीबी मानकर उनको पाँच साल सरकार में रखा। तो कहीं ना कहीं जो निर्दलीय थे वो पूरे पाँच साल तक सरकार के साथ बने रहे, क्योंकि उनके उनको पता था कि पांच और हजका से जो आए हैं वरना उनके बदौलत सरकार चलेगी, तो वो कहीं जो है वो छिटके नहीं। और यही वजह है कि अब BJP भी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के नाम पर जो JJP ने पासा फेंका है उसको हाथों हाथ ले रही है। एक दूसरी बैठक आज शाम को दिल्ली में तय हुई है और उनके कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के साथ BJP जो है वो खड़ी हुई नजर आ सकती है, क्योंकि सत्ता का सवाल JJP को भी चखना है और BJP को उनकी जरूरत है। तो ऐसे में मुझे लगता है कि अब कांग्रेस के पास कोई रास्ता बचा नहीं है।
जी, लेकिन ऐसे में पूजा, एक चीज मैं आपसे जरा जानना चाहता हूं, आपको लगता है कि BJP के लिए निर्दलीय विधायकों के साथ साथ JJP, इन दोनों से टफ कौन सा होगा? क्या JJP के साथ पांच साल निकालना मुश्किल होगा अगर BJP JJP के साथ जाती है, या निर्दलियों के साथ जाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, पांच साल तक उनको संभाल के रख पाना मुश्किल हो जाएगा?
देखिए जी बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से जो निर्दलियों की अगर हम बात करें तो सात में से एक का समर्थन लेने से BJP इनकार कर चुकी है। बाकी के छह की बात करें उनमें से पांच जो विधायक हैं वो पहले BJP में ही शामिल थे और उसके बाद वो BJP के बागी नेता बने जब BJP ने उन्हें टिकट देने से इनकार कर दिया। वहीं अगर जननायक जनता पार्टी की बात करें तो जो भी दुष्यंत चौटाला ने शर्तें जो भी सामने रखी हैं, हालांकि वो कोई इतनी बड़ी शर्तें उन्होंने सामने नहीं रखी हैं, लेकिन फिर भी उसके बावजूद मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अगर निर्दलीय प्रत्याशियों का जो निर्दलीय जो विधायक हैं उनका अगर साथ समर्थन BJP लेती है तो कहीं ना कहीं उनके लिए स्थिति थोड़ी सी ज्यादा आसान रहेगी, क्योंकि वो पहले उनके साथ BJP में शामिल थे। पांच जो विधायक हैं वो पहले BJP में शामिल थे, उनके साथ कहीं ना कहीं BJP को काम करना मुझे लगता है कि उनके साथ ज्यादा आसान होगा।
जी, स्पर्श का रुख कर लेते हैं।
जी।
स्पर्श, जो ब्रेकिंग आपसे थोड़ी देर पहले आपने सोर्सेज के हवाले से दी थी वो पुख्ता हुई या अभी भी अपुष्ट है, सोर्सेज के हवाले से ही है?
देखिए, बिल्कुल शाम को जो है जन BJP की बैठक होने वाली है। ये पूरी तरीके से कंफर्म है कि शाम को BJP के नेता एक बार फिर से जो है बैठक करने के लिए बैठेंगे। उस बैठक में जो है जननायक जनता पार्टी के आ, से समर्थन लेना है या नहीं लेना है उसको लेकर विचार किया जाएगा। तमाम निर्दलियों को किस तरीके से आ, ले, साथ लेकर चलना है उसको लेकर विचार किया जाएगा, क्योंकि सरकार भाजपा को पांच साल चलानी है। ऐसे में निर्दलियों को अगर साथ लेकर भाजपा चलती है, आ, किसी तरीके की सरकार चलाने में दिक्कत आने वाले भविष्य में भारतीय जनता पार्टी को ना हो। अगर एक दो निर्दलीय मान के चलिए कि बाद में भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ते हैं, भारतीय जनता पार्टी पर आने वाले समय में दबाव बनाते हैं, इस दबाव को दूर करने के लिए भारतीय जनता पार्टी अब दूसरी रणनीति पर काम करते हुए नजर आ रही है। वो रणनीति है कि जननायक जनता पार्टी ने जिस तरीके से अब बॉल BJP के पाले में फेंक दी है कि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जो जननायक जनता पार्टी की तरफ से बनाया गया है उस प्रोग्राम के तहत भारतीय जनता पार्टी एग्री करती है तो जननायक जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी को आ, समर्थन करने के लिए तैयार होती है। इस फॉर्मूले के तहत जो है भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है कि तमाम दलों को जो साथ लेकर चलने वाला कार्यक्रम है उसके तहत जो है साथ लेकर चला जाए, ताकि आने वाले भविष्य में किसी भी प्रकार का जो दबाव है कोई भी निर्दलीय विधायक जो है सरकार पर ना बना पाए और कई साथ ही साथ जो जननायक जनता पार्टी है वो सरकार पर किसी तरीके का दबाव ना बनाया जाए। ऐसे में जो समीकरण निकलकर सामने आएंगे कि निर्दलीय विधायकों को कौन सा पद दिया जाता है या फिर जननायक जनता पार्टी के जो बड़े नेता है उनको कौन सा पद दिया जाता है, इसको लेकर जो है शाम को बैठक होगी और उस बैठक के बाद हो सकता है कि औपचारिक तौर पर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से घोषणा की जाए प्रेस के माध्यम से कि जननायक जनता पार्टी से भारतीय जनता पार्टी समर्थन लेगी या नहीं।
जी, तो अपने दर्शकों को एक बार फिर से बता दें, जो खबर अभी तक अपुष्ट थी वो पुष्ट हो गई है, उसकी पुष्टि हो गई है। और सरकार बनाने के समीकरणों को लेकर के आज शाम को भारतीय जनता पार्टी के नेता एक बार फिर से बैठक करने वाले हैं। तो इस वक्त की अहम खबर जिससे सबसे पहले जनता टीवी ने आपको रूबरू कराया था कि BJP के नेता आज शाम को एक बैठक करने वाले हैं। हालांकि उस समय सोर्सेस के हवाले से यह खबर थी, लेकिन अब इस खबर को पुष्ट कर दिया गया है पुख्ता तौर पर। अब हम ये आपको जानकारी दे रहे हैं कि आज शाम को भारतीय जनता पार्टी की एक और अहम बैठक होने वाली है। चूंकि JJP की तरफ से कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बात सामने आ गई है, उनके मैनिफेस्टो की बात सामने आई है और उन्होंने कहा है कि जो हमारे मैनिफेस्टो के साथ चलने को लिए तैयार है, हम उसके साथ चलने के लिए तैयार हैं। पवन सिवर ने बहुत ही एक महत्वपूर्ण जानकारी हमें ये दी और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ये बताई कि BJP ये नहीं चाहेगी कि महत्वाकांक्षाएं बढ़ जाएं निर्दलीय विधायकों की, क्योंकि उनको ये पता होगा कि उनका साथ ना देना भारतीय जनता पार्टी की सरकार को गिरा देगा। इसलिए हो सकता है कि BJP अपने कुनबे में एक साथ और ले ले JJP का, ताकि ना JJP का मन बढ़ा रहे और ना ही निर्दलीय विधायकों का।
बिल्कुल, देखिए साकेत, मैं बार बार यही बात जो है वो दोहरा रहा हूँ कि BJP जो है वो निर्दलियों के साथ उनके ऊपर दबाव बना रहे, इसके लिए जननायक जनता पार्टी का कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का फार्मूला है, उसको अपनाने के लिए मुझे लगता है कि कोई जो वो गुरेज नहीं करेगी, क्योंकि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का फार्मूला BJP को तुरंत आज ही पूरा नहीं करना है। अगर पिचहत्तर फीसदी युवाओं को रोजगार की बात है तो पाँच साल के सरकार के कार्यकाल की वो एक योजना है। बुढ़ापा पेंशन बढ़ाने की बात है तो वो भी सरकार के पाँच साल के कार्यकाल की एक योजना है। तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के ऊपर मुझे नहीं लगता कोई BJP को आपत्ति या ऐतराज होगा, क्योंकि निर्दलियों को संभाल कर रखने के लिए BJP के पास सबसे बेहतर ऑप्शन होगा कि वो JJP को मजबूती के साथ अपने साथ जोड़े, ताकि निर्दलीय जो है उनके ऊपर एक दबाव बना रहे कि अगर BJP से वो छिटकते हैं तो भी BJP के पास पचास का आंकड़ा जननायक जनता पार्टी को मिलाकर रहेगा। तो वो जो है वो एक, एक अस्थिर सरकार जो HARAYANA को देने की कोशिश जो है वो BJP लगातार कर रही है, उसमें BJP को भी जो है वो फायदा अपना साफ साफ दिख रहा है। जननायक जनता पार्टी जो है वो मुख्यमंत्री पद की दावेदारी की बात करके अपने परिवार से जिस तरीके से इंडियन नेशनल लोकदल से अटके एक नई पार्टी बनाई, मुख्यमंत्री के दावेदार जो है वो दुष्यंत चौटाला खुद को बता रहे थे, और अब जो है वो मुझे लगता है उस दावेदारी को छोड़कर सत्ता में जो स्वाद मिल जाए वो चखने के लिए तैयार हैं। और कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का साफ साफ मतलब है कि उन्होंने BJP को एक इशारा दे दिया है, एक संकेत दे दिया है कि मैं तैयार हूं, आप पहल कीजिए। और अब BJP जो है वो उसके ऊपर मंथन करने के लिए बैठ रही है और देर रात तक जो है वो जिस तरीके से कल सभी निर्दलियों को जो है वो साधा गया था, अब JJP जो है उसको भी पूरे तरीके से साथ लिया जाएगा और एक मजबूत सरकार जो है वो दिखाने की कोशिश जो है वो की जाएगी।
जी। जी।
लेकिन मैं फिर एक बार फिर दोहरा रहा हूँ कि कांग्रेस के पास अब वो
पवन, एक चीज, एक चीज मैं और समझना चाहता हूं कि ठीक है, मिन, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बात तो आई पवन, लेकिन क्या दुष्यंत चौटाला, आपको भी वो नारा याद होगा, आया आया सीएम आया, क्या इससे नीचे, यानी
हाँ मैं मैं साकेत मैं साकेत मैं वही बात कर रहा हूँ, मैं वही बात कर रहा हूँ कि जब इंडियन नेशनल लोकदल से जननायक जनता पार्टी अलग हुई थी, उस या या इंडियन नेशनल लोकदल से जननायक जनता पार्टी अलग बनी थी, उसकी एक ही वजह थी आया आया सीएम।
जी। जी।
लेकिन अब वो आया आया सीएम जो है वो मुझे लगता है कि आ, आ, उसको छोड़कर सत्ता में जो कुछ मिले उसके लिए एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के नाम पर एक बॉल तैयार की गई है और उस बॉल को सरकार के पाले में आया आया डिप्टी सीएम हो सकता है साकेत, आया आया डिप्टी सीएम हो सकता है निश्चित तौर पर, क्योंकि जब 10 सीटें आपको एक साथ BJP को सरकार बनाने के लिए मिल रही है तो BJP भी इसके ऊपर विचार कर सकती है।
आया आया डिप्टी सीएम।
इससे पहले BJP की अन्य राज्यों में जो है वो ये इस फार्मूले पर BJP ने हालांकि गठबंधन ना सही, लेकिन उत्तर प्रदेश में जो BJP की सरकार है वहां पर BJP का जो है वो डिप्टी सीएम है, तो इस नाते BJP के पॉलिसी में डिप्टी सीएम का पद है। वो अलग बात है कि गठबंधन की सरकार में उनके पास ये पद नहीं होगा होगा और अब वो जो है वो जनरेट करना पड़े तो उसके ऊपर विचार किया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं आया आया डिप्टी सीएम तक तो मैं मान सकता हूं कि जो है वो आ, क्या पता जो BJP इस 10 सीटों के और एक मजबूत सरकार के चलते विचार करे, लेकिन आया आया सीएम वाला फार्मूला जो है वो अभियान नहीं चलता हुआ दिख रहा। और जिस वजह से इंडियन नेशनल लोकदल टूटी थी, जिस पद के लिए, जिस नेतृत्व की मांग को लेकर अलग हुई थी इंडियन नेशनल लोकदल से दुष्यंत चौटाला, दिग्विजय चौटाला और अजय चौटाला परिवार। हालाँकि कहा जाता है कि उनको पार्टी से निकाला गया, बाहर किया गया, लेकिन अपनी पार्टी में मुख्यमंत्री के चेहरे खुद बने, इसके लिए अपनी पार्टी जो वो गठित की गई थी। लेकिन अब सत्ता का सवाल जो है वो चखना JJP चाहती है और अब इसमें कोई दोराई नहीं है। जो मेरे सोर्सेज हैं, जो मुझे जानकारी मिल रही है, जननायक जनता पार्टी ने कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के नाम पर एक बॉल तैयार की है, सरकार के पाले में डाल दी है। सरकार उसके ऊपर विचार करके आज देर रात तक JJP को अपने साथ खड़ा हुआ दिखा सकती है। और दस लोगों का यानी दस विधायकों का
भी एक दो मंत्रालय दिया जा सकता है, तो इससे कई चीजें सध जाएँगी। पवन,
बिल्कुल देखिए, मेरे मैं आपको बता रहा हूं कि जननायक जनता पार्टी के दस विधायक हैं, उनमें से एक दुष्यंत चौटाला और दो अन्य विधायक, उनमें से एक ईश्वर सिंह हो सकते हैं और दूसरे जो है वो एक रामकुमार गौतम।
पवन एक सेकंड रोक रहा हूं आपको। अमित शाह के साथ दुष्यंत चौटाला की मुलाकात हुई है, सोर्सेज के हवाले से खबर सामने आ रही है। अमित शाह आज गुजरात से वापस लौटेंगे और आज रात को हो सकता है कि गठबंधन का औपचारिक ऐलान भी कर दिया जाए। अमित शाह के साथ दुष्यंत चौटाला की मुलाकात की कुछ खबरें सामने आ रही हैं और अमित शाह आज गुजरात से लौटेंगे और उसके बाद हो सकता है, स्पर्श कुछ कह रहे हैं, स्पर्श।
देखिए, बिल्कुल बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है कि अमित शाह गुजरात दौरे पर गए हुए थे, वो अपना गुजरात दौरा जो है वो कैंसिल करके दिल्ली वापस लौट रहे हैं। और जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है कि दुष्यंत चौटाला अमित शाह के साथ मुलाकात कर सकते हैं। इस गठबंधन को लेकर फाइनल प्रारूप जो है आज रात को ही दिया जाएगा और औपचारिक तौर पर ऐलान जो है भारतीय जनता पार्टी और जननायक जनता पार्टी के गठबंधन का ऐलान जो है आज रात को कभी भी जो है हो सकता है। इससे पहले इस वक्त HARAYANA भवन में मुख्यमंत्री मनोहर लाल मौजूद है, प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला मौजूद है और पूरी तरीके से बात जो है इस गठबंधन को लेकर बन चुकी है। कहा यह जा रहा है कि जननायक जनता पार्टी की तरफ से डिप्टी सीएम पद का जो ऑफर है वो किया गया है भारतीय जनता पार्टी के सामने और उसके साथ साथ मंत्री।
पवन, आप भी कुछ अपडेट करना चाह रहे थे इस खबर पर?
देखिए साकेत, मैं ये कह रहा था, मुझे भी थोड़ी देर पहले सूत्रों ने जानकारी दी थी कि आज अमित शाह के साथ देर रात तक दुष्यंत चौटाला जो है वो मुलाकात करके कॉमन मिनिमम प्रोग्राम नाम की जो एक बॉल तैयार की है, उस बॉल को जिस तरीके से डाला गया है उस के बाद जो है वो उनकी पहले से अमित शाह के साथ जो मीटिंग है उसकी चर्चाएँ जो है वो चल रही थी। और जो मेरे सूत्रों ने जानकारी दी थी वो यही थी कि अमित शाह के साथ जो उनकी आज देर रात को मुलाकात होने के बाद एक नई स्क्रिप्ट जो है वो HARAYANA की राजनीति में लिखी जाएगी और पूरी स्टोरी, पूरी स्क्रिप्ट साकेत तैयार है। ये केवल जो है वो जो आप किसी भी मंजिल पर जाने के लिए जो भूमिका, जो रोड मैप बनाया जाता है, वो रोड मैप और भूमिका ये बन, बन रही है। ये सब कुछ जो है वो लगभग जो है वो इस तरीके की स्क्रिप्ट जो है वो तैयार है कि जननायक जनता पार्टी सबसे ज़्यादा कांग्रेस से भी ज़्यादा BJP के साथ झुकाव जो है वो दिखाए हुए हैं। उसकी वजह यही है कि सत्ता का स्वाद JJP चखना चाहती है। अब जो आया आया मुख्यमंत्री वाले जो दावे थे या जो हौसले थे उनको छोड़कर सत्ता के साथ सवार कैसे हुआ जा सकता है, उसके लिए जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम नाम के जो टायर तैयार किए गए हैं, जो बॉल तैयार की गई है, उसके ऊपर बैठकर उसके ऊपर जो है वह BJP की तरफ जो है वो JJP लगभग जो है वो जा चुकी है। मैं एक बार फिर अपने जो है वो सभी जनता टीवी के दर्शकों को ये बता रहा हूँ कि जन जो है वो जननायक जनता पार्टी ही भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। लेकिन ये जो तमाम जो कोशिशें दिन भर से हुई है, चाहे उनमें अजय सिंह चौटाला से मुलाकात है और पार्टी की कार्यकारिणी की बैठक है, विधायक दल की बैठक है, ये सारे जो कार्यक्रम हुए उनमें हर जगह पर BJP के साथ कैसे जाया जा सकता है, BJP के साथ कैसे खड़ा हुआ जा सकता है, सरकार BJP की बन रही है निर्दलियों के सहारे, ऐसे में हम इस जो है वो सरकार की लहर पर कैसे सवार हो सकते हैं, इनके ऊपर जो है वो कहीं ना कहीं मंथन चिंतन हुआ है और सारी जो स्क्रिप्ट है वो लगभग तैयार है। आज देर रात तक अमित शाह से मुलाकात दुष्यंत चौटाला की होने की जानकारी सूत्रों से है और मुझे ये लगता है कि जो BJP के विधायक दल की जो कल बैठक चंडीगढ़ में होने वाली है, 10-11 बजे के करीब का उसका टाइम है, उससे पहले सारी चीज़ें, सारी तस्वीर साफ हो जाएगी और आप पूरी तरह से जननायक जनता पार्टी, BJP और निर्दलियों के साथ ये सरकार जो है वो आपको नजर आएगी।
या, यानी यानी पवन, ये मान करके हम चल सकते हैं कि आखिरी मुहर आखिरी मुहर जो है इस पर वो भारतीय जनता पार्टी के चाणक्य अमित शाह की ही लगनी है आखिरी मुहर इस पर।
बिल्कुल बिल्कुल, अगर जो दूसरे जो नेता हैं उनके नेतृत्व के स्तर पर अगर ये बात होनी होती तो कल देर रात को, यानी नतीजे 24 को आए हैं, उस 24 की रात देर रात को या फिर आज दिन भर में जो है वो तय हो जाता। लेकिन अमित शाह के ऊपर जो है ये पूरा जो है वो एक टिका हुआ था कि उनके मर्जी क्या रहती है, वो क्या जो है वो अपने पार्टी को स्टेट में जो है वो दोबारा सरकार में लेकर आने के लिए लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर लेकर उन्होंने जिस तरीके की रणनीति बनाई उस रणनीति पर वो आए हैं, तो आगे उनकी क्या जो है वो इसमें जो है वो भूमिका वो समझते हैं, किस तरीके से वो आगे जो है वो पार्टी को HARAYANA में आगे रखना चाहते हैं, ये अमित शाह जो है वो निश्चित तौर पर तय करने वाले हैं। आज HARAYANA में क्या पूरे देश में अमित शाह जो केंद्रीय गृह मंत्री BJP के जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो निश्चित तौर पर वो जो है वो तय करते हैं और उसी कड़ी में HARAYANA में भी उन्हीं को फैसला लेना है आखिरी। तो क्यों न अमित शाह के आने के बाद दुष्यंत चौटाला की उनसे मुलाकात करवाने के बाद जो पार्टी की HARAYANA की जो लीडरशिप है उसके साथ जो है वो बात की जाए। यही जो है वो वजह थी कि अभी तक जो है वो मुलाकात जो है वो नहीं हो पाई थी, ना आज दिन भर में हो पाई थी, ना कल देर रात को नतीजों के बाद हो पाई थी। और दुष्यंत चौटाला ने ये अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि मुलाकात जो है वो नहीं हुई है, बातचीत हुई है, निमंत्रण आया है, ऑफर आया है, मतलब बात को घुमा फिरा कर जो है वो उन्होंने जो है वो रखा था। लेकिन अमित शाह के साथ आज देर रात को मुलाकात के बाद जननायक जनता पार्टी सत्ता की लहर में लहर में BJP के साथ जो है वो नजर आ सकती है।
जी।
ये तमाम सूत्रों से लगातार यही जानकारी मिल रही है। और जो जिस तरीके की दुष्यंत चौटाला की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आप सुन लीजिए, आप देख लीजिए साकेत, उसमें सीधा सीधा ये निकल कर आ रहा है कि कांग्रेस जो है वो सत्ता की चाबी खो चुकी है, BJP के हाथ में निर्दलियों के सहारे सत्ता की चाबी है, लेकिन जो जननायक जनता पार्टी की चाबी है वो भी आ, उस लोक में अपनी चाबी यानी एक चाबी के साथ दूसरी चाबी जो है वो घुसाने के लिए तैयार है।
जी। हम्म। बिल्कुल पवन, मैं लौट रहा हूं आपके पास, स्पर्श के पास चलते हैं। स्पर्श, और कोई अपडेट इस खबर पर?
देखिए, फिलहाल यही ताज़ा जानकारी है कि देर रात तक जो है तमाम भारतीय जनता पार्टी के जो नेता है वो जो देश के गृह मंत्री और BJP के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है उनके साथ मुलाकात करेंगे और इस मुलाकात में जो है दुष्यंत चौटाला को भी शामिल किया जा सकता है। जननायक जनता पार्टी ने जिस तरीके से अब जो बॉल दुष्यंत चौटाला के दुष्यंत चौटाला ने जो बॉल है BJP के पासे में फेंक दी है, तो अब भारतीय जनता पार्टी जो है उसको पूरी तरीके से कैच करती हुई जो है अब नजर आ रही है। भारतीय जनता पार्टी किसी कोई भी मौका जो है वो नहीं छोड़ना चाहती है। इसी को लेकर जो है कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से रिलैक्स मूड में भी नजर आ रही है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल इस वक्त HARAYANA भवन में मौजूद है, BJP के जो प्रदेश अध्यक्ष है सुभाष बराला वो इस मौजूद है। तमाम नेताओं से, तमाम निर्दलीय नेताओं से जो है मुख्यमंत्री ने मुलाकात कर ली है। तमाम HARAYANA BJP अगर यूनिट की बात की जाए तो अनिल जैन से जो है कल देर रात से जो है मुलाकात निर्दलीय विधायकों की शुरू हो गई थी। सबसे पहले गोपाल कांडा मिले थे, रणजीत चौटाला मिले थे और उसके बाद आज दिन भर में जिस तरीके से तमाम निर्दलीय विधायकों ने कहीं ना कहीं जो मुलाकात जो है केंद्रीय जो नेता है जेपी नड्डा कार्यकारी भारतीय जनता पार्टी के जो अध्यक्ष है उनसे की थी, लेकिन अंतिम मोहर जो है BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह इस फैसले को लेकर आज रात को लगा देंगे। जो पुख्ता सूत्र बता रहे हैं कि जननायक जनता पार्टी के साथ भारतीय जनता पार्टी साथ मिलकर HARAYANA में सरकार बनाती हुई नजर आएगी।
ऐसे में एक चीज और है पवन की कि जिस बात का आप जिक्र कर रहे थे कि निर्दलियों के साथ सरकार चला पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए JJP को भी साथ में लाया जा रहा है। इसका दूसरा पहलू क्या ये भी देख सकते हैं पवन कि जे JJP को भी इस बात का एहसास ना हो कभी कि उनके बिना सरकार नहीं चल सकती, इसलिए निर्दलीय भी साथ रखना उनके लिए बहुत जरूरी है। निर्दलीय और JJP इन दोनों को साथ लेकर के सरकार पांच साल तक, आपका अनुभव क्या कहता है?
साकेत, बिल्कुल राजनीति में BJP की जो रणनीति है उस रणनीति का कोई जवाब नहीं है। देश भर में आप देख रहे हैं जिस तरीके से BJP की रणनीति रही है हर राज्य में या पूरे देश के स्तर पर अगर बात करें तो BJP ना निर्दलियों को चिटकाना चाहती है और ना निर्दलियों की वजह से जो है वो जननायक जनता पार्टी को छिटकाना चाहती है। दोनों को साथ रखना चाहती है, दोनों को थोड़ा थोड़ा जो है वो उतना डालना चाहती है जितना वो BJP अपने हिसाब से कंफर्टेबली डाल सकती है। डालने का मतलब मेरा है कैबिनेट में जगह देने से। निर्दलियों में से भी जो ज़्यादा अति महत्वाकांक्षी है और जो किसी और तरह से जो है वो BJP उनको नहीं एडजस्ट कर पाती है तो उनको कैबिनेट में जगह और जननायक जनता पार्टी को कैबिनेट में कितनी तरजीह, कहाँ पर कितनी तरजीह दी जा सकती है, उन तमाम समीकरणों के साथ जो है वो BJP सरकार जो है पाँच साल के लिए स्थिर सरकार देने के मूड में जो है वो नजर आ रही है। और इसकी वजह यही है कि ना निर्दलीय जो है वो इधर उधर होने की सोचेंगे, ना जननायक जनता पार्टी, क्योंकि दोनों को पता होगा कि अगर हम जाते हैं तो भी सरकार चल रही है और अगर जननायक जनता पार्टी और निर्दलियों का साथ दोनों का जी
पवन, ड्राइविंग सीट पर कौन होगा? ड्राइविंग सीट पर कौन होगा पवन? BJP और JJP के गठबंधन से अगर ये सरकार बनती है तो ड्राइविंग सीट पर कौन होगा?
ड्राइविंग सीट पर निश्चित तौर पर इसमें कोई दोहराई नहीं है कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने या फिर BJP के जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने संकेत दिए हैं कि एक बार फिर मनोहर लाल खट्टर के नेतृत्व में बन रही है सरकार, तो जाहिर है कि ड्राइविंग सीट जो है वो BJP के पास रहेगी, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का नेतृत्व रहेगा।
लेकिन पवन, JJP के लिए तो ये कहने की बात होगी ना कि BJP BJP सशर्त उनको अपने साथ लेने के लिए तैयार है।
उसके बाद जी
JJP ने अपनी मिनिमम जो प्रोग्राम है, मिनिमम कॉमन प्रोग्राम, उनको सामने रख दिया और JJP ये कहेगी कि BJP ने इसमें हामी भरी है तभी हम इनके साथ गए हैं।
बिल्कुल, देखिए अगर एक किसी राजनीतिक दल का आपको समर्थन चाहिए, अगर उनके पास आठ दस या जो भी उनके मैंडेट है, यानी अब JJP के पास दस है, तो जाहिर है कि वो अपनी राजनीतिक पार्टी की जो उनकी नीति है उस नीति की बदौलत ही जाने की बात जो है वो सरकार के साथ करेंगे। वो कोई व्यक्तिगत तौर पर जो वो अपनी महत्वाकांक्षा जो है वो आड़े नहीं रख सकते। और उनकी यही है कि जननायक जनता पार्टी का ये मैनिफेस्टो है, हम इन मुद्दों को लेकर चुनाव मैदान में थे, हमने जो है वो ये प्रोग्राम जो है वो HARAYANA के हित में तय किए थे। अब जननायक जनता पार्टी ये कहेगी कि इन्हीं प्रोग्रामों पर BJP जो है वो काम करने के लिए तैयार है, तो हम इनका एक मजबूत सरकार बनाने के नाते इनका साथ दे रहे हैं। और अपनी व्यक्तिगत जो है वो इच्छाएं पर्दे के पीछे रखी जाएगी, क्योंकि आगे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को रखना है। चूंकि आपको लोगों के वोट आपने लिए हैं, आपने लोगों आके वोट के जरिए जो है वो दस सीट हासिल की है, तो आपको आप कॉमन मिनिमम प्रोग्राम यानी जो जनता के के लिए आपने वायदे किए थे उन वायदों को आगे रखना है। लेकिन साकेत समझते हैं, आप भी हैं, मैं भी हूं, लोग भी समझते हैं कि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जो है वो आगे का डिस्प्ले जो है वो आगे की है और पर्दे के पीछे जो है वो व्यक्तिगत आप समझते हैं कि कैबिनेट में कौन कौन सी जगह पर क्या क्या तरजीह मिल सकती है।
ऐसे में स्पर्श, आप लोग लगातार हमें अपडेट कर रहे हैं, सुबह से ही अपडेट कर रहे हैं, इसके लिए एक तो शुक्रिया है, लेकिन फिर भी मैं एक चीज़ और जानना चाहता हूँ स्पर्श कि किस तरीके से क्या राजनीति में फिर तो यही कहें धर्म, ईमान, इस तरह की कोई चीज़ होती ही नहीं, क्योंकि दुष्यंत चौटाला किस तरीके से मुख्यमंत्री को कोसा करते थे, भारतीय जनता पार्टी को कोसा करते थे, अब साथ में रहेंगे, अगर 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 साथ में आते हैं तो फिर तो राजनीति का कोई धर्म ईमान है ही नहीं।
देखिए बिल्कुल राजनीति जो है संभावना का खेल होती है और राजनीति में संभावना हमेशा बनी रहती है। आ, कोई भी पार्टी, कोई भी नेता किसी भी पार्टी का जो है समर्थन करता हुआ नजर आता है और ऐसा ही जो है इस बार HARAYANA विधानसभा चुनाव के बाद अब जब सरकार बनने जा रही है तो उसके बाद देखने को मिल रहा है जो दुष्यंत चौटाला लगातार HARAYANA में आ, जो आ, उन्होंने नई पार्टी बनाई थी पिछले एक साल से, वो लगातार HARAYANA के मुख्यमंत्री को कोसते हुए नजर आते थे और कहते हुए नजर आते थे कि किसी प्रकार का जो काम है उन्होंने नहीं किया है। ऐसे में अब वो जो है सरकार के साथ चलते हुए नजर आना चाहते हैं, जो सत्ता का स्वाद है वो चखते हुए जो है कहीं ना कहीं नजर आना चाहते हैं। इसी को लेकर जो है एक पासा जो है दुष्यंत चौटाला की तरफ से फेंका गया था और ये जो संभावना है वो ना केवल HARAYANA में जो है बनी रहना चाहती है, उसके साथ साथ आपने देखा होगा दिल्ली में जिस तरीके से चूंकि आने वाले समय में चुनाव होने वाले हैं, पिछले अगर लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो केजरीवाल ने कहीं ना कहीं ये पासा फेंकने की कोशिश की थी कि कांग्रेस को साथ मिलकर चुनाव लड़ा, लड़ा जाए। जो धुर विरोधी थे वो साथ किस तरीके से राजनीति में आ जाते हैं वो जो है आज रात को जो है कहीं ना कहीं खुलकर सामने आ जाएगा और वो देखने वाली बात निश्चित तौर पर रहने वाली है। लेकिन उससे पहले BJP ये कहीं ना कहीं सुनिश्चित कर लेना चाहती है कि निर्दलीय हो या फिर जननायक जनता पार्टी हो, पांच साल जो भारतीय जनता पार्टी को HARAYANA में सरकार चलानी है उसको लेकर जो है कोई भी उन पर दबाव ना बना पाए। ऐसे में निर्दलियों के साथ भी जो है भारतीय जनता पार्टी साथ मिलकर आगे चलना चाहती है और जननायक जनता पार्टी के भी तमाम जो दस विधायक हैं उनको साथ लेकर चलना चाहती है। ऐसे में अगर निर्दलीय कहीं ना कहीं आंख दिखाने का काम भारतीय जनता पार्टी को करते हैं आने वाले समय में, तो उनके पास जो बहुमत का आंकड़ा है उसके लिए जननायक जनता पार्टी के दस जो विधायक है वो साथ खड़े हुए नजर आए और अगर जननायक जनता पार्टी किसी तरीके की आंख दिखाने का काम करती है तो उधर से निर्दलीय विधायक साथ खड़े होकर नजर आए। ऐसे में ड्राइविंग सीट पर जो है BJP कहीं ना कहीं इस वक्त नजर आ रही है। अब BJP को यह फैसला लेना है कि जननायक जनता पार्टी ने जो फॉर्मूला फेंका है BJP के सामने कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का, उस कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत कई सारे जो जो तथ्य हैं उनको निकलकर सामने आया कि पिचहत्तर प्रतिशत जो जो नौकरियां हैं वो HARAYANA के युवाओं को दी जाए। पेंशन को लेकर वादा जो है जननायक जनता पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में किया था, उस कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को किस तरीके से BJP लेकर आगे बढ़ती है उसको लेकर जो है ये बैठक आज शाम को दिल्ली में होने वाली है। लेकिन ड्राइविंग सीट पर जरूर BJP नजर आ रही है, लेकिन BJP ये सुनिश्चित कर लेना चाहती है कि पांच साल पूरे तरीके से अच्छे तरीके से सरकार चले और कोई भी, चाहे निर्दलीय हो या फिर जननायक जनता पार्टी हो, कोई भी सरकार को आंख दिखाता हुआ नजर ना आए।
जी हाँ, एक छोटे से ब्रेक के लिए आप रुक रहे हैं क्योंकि आप दोनों की भूमिका बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है आज दर्शकों को जिस तरीके से हम रूबरू करा रहे हैं। छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद वापस इस खबर पर लौटेंगे। दोनों मेरे सहयोगी, दोनों बेहद बेहद खास सहयोगी मेरे जो लगातार हमें सबसे एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग से रूबरू करा रहे हैं, अपने दर्शकों तक हम पहुंचा रहे हैं। छोटा सा ब्रेक फिलहाल ले रहे हैं।